साथियों नमस्कार। कोर्ट का फैसला मिली चांदी। जी हां, आज बहुत बड़े मुद्दे पर बात करने चल रहे हैं। आज कोर्ट का फैसला आना था। कौन सा कोर्ट है? ये भारत का कोर्ट नहीं है, ये कोर्ट स्थापित है स्विट्जरलैंड में और इस कोर्ट का नाम है सी ए एस। दरअसल 100 ग्राम वजन ज्यादा होने की वजह से भारत के हाथ से सोना और चांदी दोनों मेडल फिसल गया था। खेल के विवादों को हल करने के लिए court of arbitration of sport CS का गठन उन्नीस सौ चौरासी में स्विट्जरलैंड में किया गया था। International council of arbitration for sport का एक स्वतंत्र संस्था है जो कि खेल जगत में किसी भी विवाद के निपटारे के लिए काम करती है। इस कोर्ट में ही खिलाड़ी, कोच किसी भी तरह के फैसले पर आपत्ति या और भी किसी तरह के विवाद से होने वाली अपील कर सकते हैं। दरअसल इस कोर्ट की बात करें तो जिसे हम सी ए एस के नाम से जानते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे कि इस कोर्ट का नाम तो पहली बार सामने आया है सी ए एस, तो क्या ये कोर्ट पहली बार काम कर रहा है? जी नहीं। दरअसल सी ए एस कोर्ट जो है वह सत्तासी देशों के साथ मिलकर काम करता है और इसमें कुल अब तक तीन सौ आर्बिट्रेटर हैं। कितने हैं? थ्री हंड्रेड। खेल कानून के विशेषज्ञ ज्ञान के लिए इसे चुना गया है और Vinesh Phogat वाले मामले में यहां पर आज सुनवाई होनी थी, लेकिन इसकी सुनवाई कल तक के लिए टाल दी गई है। मुख्य रूप से ये सुनवाई अब कल होगी और रात साढ़े नौ बजे, यानी दिल थाम के बैठना है, नाइन थर्टी पी एम पर भारत को चांदी मिल सकती है। लेकिन चांदी वाले मामले में एक बड़ा सवाल यह है कि क्या भारत को चांदी संयुक्त रूप से दी जाएगी या फिर चांदी भारत पर अकेले हकदार होगी। साथियों, ये बड़ा सवाल है, लेकिन इस सवाल का जवाब कल ही मिलेगा। भारत ने मांग की है कि उसे संयुक्त रूप से घोषित किया जाए विजयी और उसे सिल्वर मेडल प्रदान कर दिया जाए। सी ए एस कोर्ट की बात करें तो यह पहला स्पॉन्सरशिप लेकर विवाद में दाखिल किए जाते हैं, जिसमें कोच, क्लब, खिलाड़ी के बीच संबंध खराब होने या एक दूसरे के प्रति किसी भी तरह की शिकायत को लेकर विवाद दायर किए जा सकते हैं। साथ ही खेल प्रतियोगिता के दौरान किसी एथलीट के साथ दुर्घटना हो गई तो वो भी विवाद इसी कोर्ट में दायर किया जाता है। इसी के साथ जिस लिस्ट में Vinesh Phogat ने मामला दर्ज किया है वो इससे अहम रोल निभाता है और वो अनुशासन को लेकर कोई विवाद, कोई फैसला जिस पर खिलाड़ी की आपत्ति हो, इस लिस्ट में ड्रग्स लेने, डोपिंग के मामले, बहुत से तरह के केस दर्ज किए जाते हैं। इसके फैसले में सामान्यतः कितने दिन का समय लगता है? तो इसका फैसला काफी दिनों बाद आता है। सामान्यतः इस फैसले में छह से बारह महीने तक का समय लगता है। कितने महीने लगता है? इन्होंने जो ड्यूरेशन दी है, official duration six to twelve month, लेकिन अपील डालने के बाद पैनल को फाइनली सुनवाई करने के बाद तीन महीने के अंदर पुरस्कार दिया जाना चाहिए।
यानी अगर रिजल्ट कल आ जाता है, फैसला कल आ जाता है, तो तीन महीने के अंदर पदक देना पड़ेगा। उसके बाद पदक देने के लिए बाध्य हो जाएगा ओलंपिक संघ। तो यहाँ पर बहुत सारी चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत सारी महत्वपूर्ण चीजें हैं। यहाँ पर जो सी ए एस है, इसके विषय में भी पूछा जा सकता है कि कितने देश इसमें सम्मिलित हैं, कौन-कौन इसमें अपने मुकदमे लेकर जा सकता है, इसकी बैठक कब होती है और कहाँ पर इसका मुख्यालय स्थित है, कितने देश इसमें सम्मिलित हैं, ये बहुत सारे सवाल हैं। तो चलिए आज का जो वीडियो है यहीं तक है। वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।